जैपुर में 42 वर्षी पुलिस कॉंस्टिबल के कुरोना पॉजिटिव मिलने के बाद डीजीपी भुपेंद सिंग यादो ने पूरे प्रकरण का रिवियू करने के निर्देश दिये हैं इसके साथ ही डीजीपी ने ये भी कहा है कि एक पुलिस कर्मी के कुरोना पॉजिटिव मिलने पर जल्दी ऐसे ही किसी भी निर्देश पर नहीं पहुशना चाहिए पुलिस कर्मी के कुरोना पॉजिटिव पाए जाने का रिवियू किया जा रहा है इससे अन्य पुलिस कर्मियों के मनोबल में कोई कमी नहीं आए डीजीपी आदो ने कहा कि जैपुर में जो पुलिस कर्मी कुरोना पॉजिटिव पाए गया है उसके पॉजिटिव पाए जाने के कावणों का पता लगाय जा रहा है जो भी पुलिस कर्वी फिल में तेना थे और खासकर जो मेडिकल टीम के साथ डूटी कर रहा है उन्हें विशे सूट, मास्क और गलब्स के साथ ही अन्य तमाम सामान दिये जा रहे हैं